Hey everybody, welcome back to Genuine Airdrops channel. नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले दोस्तों आप सभी को I wish you very happy Diwali to all G family and Bit India family. हम विश करते हैं कि आने वाले टाइम के अंदर हम क्रिप्टो से और भी ज़्यादा अर्न करें। This year Diwali के टाइम पर एप्टॉस के थ्रू सभी लोगों को काफ़ी तगड़ा प्रॉफिट हुआ है, एक लाख रुपए से लेके पाँच छः दस लाख रुपए तक का। तो congratulation to all of you guys. And आने वाले टाइम में हम लोग और भी ज़्यादा प्रॉफिट अर्न करेंगे, जो भी हम लोग यहाँ पर मेहनत कर रहे हैं अर्ली प्रोजेक्ट्स को ज्वाइन करने की। एंड जितना भी यहाँ पर दोस्तों आपको वीडियोज़ दिख रही हैं, इन सब के थ्रू हमें बहुत ज़्यादा अच्छा प्रॉफिट फ्यूचर में मिलेगा। तो सभी चीज़ें आप लोग फॉलो करते रहिए, अपना डेडिकेशन दिखाते रहिए। दोस्तों लास्ट वीडियो पे आप सभी का बहुत ज़्यादा प्यार मिला है, हम लोगों को 570 लैक्स यहाँ पर मिले हैं, 569 बोल सकते हैं, एक लाख मेरा खुद का है। तो इसी तरीके से मोटिवेट करते रहिए दोस्तों। हम लोग एम करते हैं इस वाली वीडियो में हम लोगों को 600 लाइक ईजिली मिल जाने चाहिए। काफ़ी सारा प्यार मिलता है, लेकिन लाइक्स की कमी रहती है, जो कि बहुत ज़्यादा मोटिवेट करती है। तो आप लोग लाइक ज़रूर करते करें वीडियो पर। आज के इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं ब्लर के बारे में, BLUR airdrop second round के बारे में। काफ़ी सारे दोस्तों की रिक्वेस्ट थी कि सेकंड राउंड के बारे में आपके साथ मैं शेयर करूं। एक्चुअली दोस्तों सबसे अच्छी बात इसके अंदर क्या है, इन लोगों ने अपने सेकंड राउंड के आर्टिकल में ये बताया हुआ है कि किस किस टाइप के यूज़र को ये एक्सेप्ट करेंगे। यहाँ पर साफ बातें बोल दी गई हैं, तो उसी चीज़ को हम लोग फॉलो कर सकते हैं, to be an genuine user, to be a legit user, जिससे कि आने वाला जो राउंड है वो यहाँ पर मिल पाए। अब दोस्तों इन लोगों ने यहाँ पर एक बहुत तगड़ी बात यहाँ पर कही है कि जो एयर ड्रॉप राउंड टू होगा वो राउंड वन से ज़्यादा बिगर होगा। जैसे कि यहाँ पर लिखा है airdrop two will be much bigger than airdrop one, ठीक है। So traders who are eligible will get significantly more care packages. तो दोस्तों एयर ड्रॉप राउंड वन में क्या था एक्चुअली, जो जब ब्लर यहाँ पर लॉन्च हुआ था और इनिशियल स्टेज पे जिन लोगों ने BLUR NFT Marketplace पर ट्रेड यहाँ पर कर ली थी, कोई भी एनएफटी कितनी भी वॉल्यूम की कोई मैटर नहीं करता, उन लोगों को यहाँ पर एयर ड्रॉप मिला है लॉयल्टी के हिसाब से। यानी कि आप देखेंगे कि यहाँ पर जो एयर ड्रॉप मिला है लोगों को, इस एयर ड्रॉप के अंदर दोस्तों कुछ इस टाइप के पैकेजेस मिले हैं जो कि जनवरी के अंदर ओपन होंगे। इन पैकेजेस को शायद अभी ट्रेड कर सकते हैं लोग। एंड यहाँ पर इसकी जो अमाउंट है अभी भी काफ़ी अच्छे में बिक रहा है ये। सो गाइज यस, अभी ये जो पैकेजेस मिले हैं इनको हम लोग ट्रेड नहीं कर सकते। जैसा कि एडमिन के अ, अगर आप डिस्कॉर्ड पर जाएंगे तो यहाँ पर एडमिन बोल रहे हैं कि अभी हम लोग इन पैकेजेस को अभी ट्रेड नहीं कर सकते, ये जनवरी में ही यहाँ पर ओपन होंगे। एंड इन पैकेजेस के थ्रू हम लोग इनका जो ब्लर गवर्नेंस टोकन आएगा, डॉलर ब्लर करके जो टिकर इसका होगा, वो टोकन यहाँ पर इन पैकेजेस के थ्रू हमें मिलेगा। तो जनवरी के अंदर ये ओपन होंगे, जिसके अंदर ब्लर टोकन यहाँ पर मिलेंगे एंड वो ब्लर टोकन और रेयरिटी के हिसाब से मिलेंगे, यानी कि अनकॉमन, रेयर एंड लेजेंडरी। जिसके पास जैसा पैकेज होगा, जैसा एनएफटी होगा, उस हिसाब से यहाँ पर ज़्यादा टोकन कम टोकन कुछ ऐसा सीन यहाँ पर रहेगा। तो एग्जैक्टली इसकी डिटेल नहीं है, लेकिन जब ये ओपन होगा तभी हमें इसके बारे में एग्जैक्टली पता चल जाएगा कि कितना कितना क्या क्या यहाँ पर मिलना है। अब दोस्तों सेकंड राउंड के बारे में हम लोग बात करते हैं, डिटेल्स है, लेकिन इससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आपने हमारे ट्विटर हैंडल को फॉलो नहीं किया है जीए डाओ के, तो make sure to follow this. यहाँ पर हम लोग एप्टॉस इकोसिस्टम से रिलेटेड जितनी भी एनएफटीज़ हैं उनको यहाँ पर हम लोग शेयर कर रहे हैं। जितनी भी से मतलब है दोस्तों चुनिंदा एनएफटीज़।
जिनको हम लोग चूज़ करके ला रही है, हमारी टीम चूज़ कर रही है कि कौन कौन से बेस्ट प्रोजेक्ट हैं जो हमें प्रॉफिट दे सकते हैं, जिनकी सप्लाई कम है एंड जिनकी थोड़ी बहुत मार्केट के अंदर हाइप है। तो ऐसे अर्ली प्रोजेक्ट्स को हम लोग फाइंड करके आपके साथ शेयर कर रहे हैं एंड यहाँ पर ये हमें कुछ ना कुछ प्रॉफिट दे सकते हैं, two three X, four X, five X, ten X तक का भी प्रॉफिट यहाँ पर ये दे सकते हैं, क्योंकि एप्टॉस इकोसिस्टम की इस समय हाइप ज़्यादा है। डेली एवरीडे ट्विटर पर हम लोगों को यहाँ पर एप्टॉस का हैशटैग ट्रेंड होते हुए देखने को मिल रहा है। सो आप लोग इनको ज्वाइन करना चाहो तो कर सकते हैं, हमारे ट्विटर हैंडल को फॉलो कर लेना। यहीं पर ही दोस्तों विनर लिस्ट अनाउंस होती है एंड यहीं पर ही आपको एन एफ टीज़ के बारे में मिल जाएगा। एंड रिसेंटली दोस्तों टेलीग्राम पर आपके साथ मैंने कोलास के बारे में शेयर किया था, जो हम लोगों ने काफ़ी कुछ दिन पहले शेयर किया था। टू ए पी टी इसकी मिंटिंग प्राइस थी, एट ए पी टी यहाँ पर फ्लोर प्राइस या उससे ऊपर ये गया था एंड स्टिल यहाँ पर ये है पाँच छः ए पी टीज़ में। तो सभी को अप टू फोर एक्स तक का यहाँ पर इस कोलास एन एफ टी ने प्रॉफिट दिया। इन एन एफ टी से दोस्तों जो भी प्रॉफिट मिलता है तुरंत लेकर आउट हो जाओ, मेरा कहना यही रहेगा, क्योंकि अभी दोस्तों एन एफ टी से प्रॉफिट यहाँ पर मैटर करता है, इसको होल्ड करने का कोई मतलब यहाँ पर नहीं बनता है। तो उनकी वाइट लिस्ट ग्रैब करो, एन एफ टीज़ को मिंट करो एंड यहाँ पर प्रॉफिट अर्न करो। मोस्टली प्रोजेक्ट जो है दोस्तों वो काफ़ी अच्छा प्रॉफिट दे सकते हैं, चार पाँच एक्स तक का प्रॉफिट दे सकते हैं। हम लोग यहाँ पर फ्री मिंट के स्पॉट भी आपके लिए लेकर आ रहे हैं दोस्तों, जिसमें आपको कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं करनी पड़ेगी, जस्ट फ्री मिंट करना है, दैट्स इट. तो चालीस वाइट लिस्ट बिट बॉयज़ की फ्री मिंट की है यहाँ पर, और भी दूसरे प्रोजेक्ट हैं जिनकी फ्री मिंट के बारे में आपके साथ यहाँ पर शेयर किया है, जैसे कि डोप डीयर्स के बारे में जिसकी थर्टी वाइट लिस्ट है जो कि फ्री मिंट है, हम लोगों ने यहाँ पर शेयर किया है आपके साथ। यहाँ पर हम लोगों ने शेयर किया है इन्फेक्टेड माइस के बारे में, जो जिसकी 45 वाइट लिस्ट है जो कि फ्री मिंट है, आपको फ्री मिंट करनी है एंड जब मार्केट में लिस्ट होगी जो भी आपको, जो भी फ्लोर प्राइस होगी वो सीधा डायरेक्टली प्रॉफिट होगा आपका। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। अब दोस्तों यहाँ पर हम लोग बात करते हैं एयर ड्रॉप राउंड टू के बारे में कि राउंड टू का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है एंड यहाँ पर कैसे हम लोग फॉलो कर सकते हैं, क्या-क्या चीज़ें यहाँ पर समझने वाली हैं। दोस्तों जैसे कि राउंड वन का जो क्राइटेरिया था वो लास्ट सिक्स मंथ में किसी ने अगर यहाँ पर BLUR NFT market place पर कभी कोई ट्रेड की हो तो वो लोग यहाँ पर एलिजिबल होंगे। एंड वो भी दोस्तों मैटर करता था कि किसकी कितनी लॉयल्टी है, जिसकी यहाँ पर लॉयल्टी होगी जितनी ज़्यादा, तो दोस्तों पैकेजेस तो सभी को मिलेंगे जिसने यहाँ पर कभी यूज़ किया होगा फर्स्ट राउंड के अंदर, उन सबको पैकेजेस मिले हैं। पैकेजेस कैसे मिले हैं दोस्तों मैं आपको दिखाना चाहूँगा। इसके बारे में टेलीग्राम पर मैं ऑलरेडी शेयर कर चुका हूँ। तो यहाँ पर काफ़ी सारे अपने कुछ कम्युनिटी के मेंबर्स हैं जिन लोगों को राउंड वन जिन लोगों ने यहाँ पर ट्रेड किया था, हालांकि मैंने शेयर नहीं किया था कि ब्लर पे ट्रेड कर लो। एंड यहाँ पर हमने ब्लर का एक रेफ इनवाइट प्रोग्राम चल रहा था वो शेयर किया था, लेकिन उसका कुछ बेनिफिट खास हुआ नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर राउंड टू के अंदर क्या था, राउंड वन के अंदर कुछ इस तरीके के आपको पैकेजेस यहाँ पर मिलेंगे। ये पैकेजेस दोस्तों हम लोग जनवरी के अंदर ओपन कर पाएंगे। जनवरी में जब इनका मेन नेट यानी कि इनका गवर्नेंस रिलीज होगा तब हम इसको ओपन कर पाएंगे। लेकिन उनकी जितनी ज़्यादा लॉयल्टी होगी उन पैकेज को जब वो ओपन करेंगे तो वहाँ पर लॉयल्टी कम आएगी, जितनी ज़्यादा लॉयल्टी होगी उतने ज़्यादा टोकन वहाँ पर मिलने के चांसेस रहेंगे। इसी तरीके का दोस्तों सेम फंडा एयर ड्रॉप राउंड टू के अंदर है। यहाँ पर क्या बोला है, in order to prevent gaming the system we are not specifying an explicit formula for airdrop round two, but we are but here are some tips on how to maximise your airdrop. यानी कि यहाँ पर इन्होंने कुछ टिप्स दी हुई हैं, लेकिन ये एग्जैक्टली नहीं बताएंगे क्या इनका फॉर्मूला रहेगा।
गेम एयर ड्रॉप को डिफाइन करने का, किस तरीके से एयर ड्रॉप यूज़र को ये लोग वेरीफाई करेंगे उसका। लेकिन यहाँ पर कुछ टिप्स दी हुई हैं, इन टिप्स के हिसाब से दोस्तों हम लोग यहाँ पर कर सकते हैं और टिप्स बहुत यहाँ पर सही दी हुई हैं। यहाँ पर मतलब इससे ही पता चल रहा है कि हम लोग को ये टास्क अगर फॉलो करेंगे हाँ तो हंड्रेड परसेंट हम लोग एलिजिबल हो जाएंगे। तो first thing first, the more you list the more you earn, यानी कि जितनी ज़्यादा एन एफ टीज़ आप लिस्ट करोगे यहाँ पर, जितना ज़्यादा आप यहाँ पर आ, अपनी एंगेजमेंट बढ़ाओगे, सीधी सी बात समझ लीजिए, अपने अकाउंट की एंगेजमेंट बढ़ाओगे, जितनी ज़्यादा बाय सेल ट्रेड करोगे यहाँ पर, उतना ज़्यादा आपका यहाँ पर एलिजिबिलिटी के चांसेस रहेंगे। आपको यहाँ पर जब सेकंड राउंड का एयर ड्रॉप क्लेम आएगा तो उसके अंदर पैकेजेस हैं, जैसे कि वो पैकेजेस आप लोग यहाँ पर क्लेम कर पाओगे, ठीक है। यहाँ पे लिखा है लिस्टिंग ब्लू चिप्स हेल्प। तो ब्लू चिप्स हेल्प से मतलब क्या है दोस्तों? ब्लू चिप्स हेल्प से मतलब है, ब्लू चिप्स का मतलब है टॉप के एन एफ टीज़ कलेक्शन, यानी कि top twenty four hours volume based पर जो एन एफ टीज़ कलेक्शन है ये सारे के सारे ब्लू चिप्स के अंदर आ जाते हैं, ठीक है। तो जितने ज़्यादा आप टॉप के एन एफ टी कलेक्शन भी आप ट्रेड करोगे उतना ज़्यादा आपको यहाँ पर आ, अच्छी लॉयल्टी मिलने के चांसेस रहेंगे, ज़्यादा लॉयल्टी मिलने के चांसेस रहेंगे, ज़्यादा रेयर पैकेजेस मिलने के चांसेस रहेंगे, लेजेंडरी रेयर या अनकॉमन ऐसे पैकेजेस मिलने के चांसेस आपको यहाँ पर रहेंगे, ठीक है। तो सिंपली यहाँ पर ये समझ लीजिए। तो दोस्तों ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव पड़ सकता है, क्योंकि पहली चीज़ तो दोस्तों यहाँ पर अगर आप एन एफ टी लिस्ट करते हो तो उसकी ज़्यादा कोई फीस नहीं है। लिस्टिंग फीस जस्ट यहाँ पर सेवेंटी एट्टी सेंट्स के आसपास है। मैंने यहाँ पर लिस्ट करने का ट्राई करा, यहाँ पर जब मैं अपने पोर्टफोलियो पे जाता हूँ तो मैंने यहाँ पर कुछ एन एफ टी है, जैसे कि मेरे में दो यहाँ पर एन एफ टी हैं जो ट्रेडेबल दिखा रहा है। रीजेनेसिस एन एफ टी है जिसको मैंने लिस्ट तो कर दिया है हाई प्राइस पर, और अगर मैं देखूँ तो ये कितने पे यहाँ पर ट्रेडिंग चल रही है, बहुत कम पे ट्रेड चल रही है, तो मुझे इसको सेल नहीं करना क्योंकि ये एन एफ टी रीजेनेसिस की हम लोगों ने क्लेम करी थी, ये फ्यूचर में कभी काम आ सकती है, ठीक है, तो इसको ट्रेड नहीं करना। लेकिन यही पांडास की अगर हम यहाँ पर बात करें तो 0.01 पर यहाँ पर इसका ईजिली यहाँ पर ट्रेड हो रहा है, इसका जो फ्लोर प्राइस है। लेकिन मैंने इसको सेल करा है यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री पर लिस्टिंग कर दी यहाँ पर, ठीक है। सेल हो जाता है तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं है, लिस्टिंग तो एटलीस्ट कर ही दी है। लेकिन इतने से काम नहीं चलेगा दोस्तों, सिर्फ यहाँ पर हम लोगों को देखना पड़ेगा इनके जो कलेक्शंस में से, यहाँ पर जो टॉप कलेक्शन है इसमें से देखना पड़ेगा सबसे कम प्राइस किसकी है, मैं उसको यहाँ पर बाय करूँगा एंड फिर उसको सेलिंग पर लगा दूंगा थोड़ी ज़्यादा प्राइस में, जिससे कि यहाँ पर मेरी कंसिस्टेंसी बढ़ती जाए इस N F T market place के अंदर। तो यहाँ पर ब्लू चिप्स के बारे में बताया है, लिस्टिंग मोर एक्टिव कलेक्शन, ये दोनों ऑप्शंस का मतलब, ये दोनों टिप का मतलब एक ही है। मतलब यहाँ पर ब्लू चिप्स से ही मतलब वही है जो मोर एक्टिव कलेक्शन है। मोर एक्टिव कलेक्शन कौन से हैं? ऐसे कलेक्शन जो यहाँ पर डेली वॉल्यूम के हिसाब से या सेवन डेज वॉल्यूम के हिसाब से जिनकी हायर रैंक है, ठीक है। तो हम देखेंगे कि टॉप कलेक्शन में से ऐसे कौन से कौन से कलेक्शन है जिनकी बहुत कम प्राइस है, जैसे कि 0.02 इथेरियम है इसकी, तो हम लोग इसको यहाँ पर बाय कर सकते हैं एंड थोड़ी सी ज़्यादा वैल्यू पर या थोड़ी सी कम वैल्यू पर आप चाहो तो सेलिंग पर लगा सकते हो। और इसका वॉल्यूम दोस्तों यहाँ पर वन डे का वॉल्यूम अगर आप यहाँ पर देखोगे तो 76 इथेरियम का है। एंड इसी तरीके से आप देखिए कौन कौन सी एन एफ टीज़ हैं जो आप अफोर्ड कर सकते हो, जिनको आप बाय कर सकते हो या सेल कर सकते हो। अगर आपके पास ऑलरेडी ऐसी इथेरियम पर एन एफ टीज़ हैं जो आपके कलेक्शन में हैं एंड आपने अपनी लिस्ट नहीं करी है तो बहुत अच्छी बात है दोस्तों, आप उनको लिस्टिंग पर लगा सकते हो, ठीक है, उनको सेल कर सकते हो। तो ऐसे काम आप यहाँ पर कर सकते हो। तो सीधी सी बात है दोस्तों, ब्लर जो है वो ओपन सी और दूसरे टॉप के इथेरियम मार्केट प्लेस को टक्कर देने के लिए आया है। आने वाले टाइम के अंदर ये लेयर टू भी लेकर आएगा अपने N F T market place पर।
अब दोस्तों यहाँ पर जो हमारा फोर्थ पॉइंट है वो यहाँ पर बोला गया है use all our listing tools, you can list by floor price, trade floor price and ladder list. जब हम एनएफटी लिस्ट करने जाते हैं दोस्तों यहाँ पर, तो मैं आपको दिखाना चाहूँगा एनएफटी लिस्ट करते वक्त हमें थ्री ऑप्शंस मिलते हैं। जैसे कि मान लीजिए मुझे ये लिस्ट करना है, लेकिन ये, ये ट्रेडेबल नहीं है क्योंकि ये एनएफटी का कोई यहाँ पर वो नहीं है सीन, अभी मार्केट प्लेस यहाँ पर नहीं है, ये ट्रेडेबल नहीं है। तो ठीक है, यहाँ पर हम लोग को थ्री ऑप्शन मिलते हैं, floor price, top trade and ladder. आप तीनों ऑप्शन को वन बाय किसी एनएफटी में आपने फ्लोर प्राइस के हिसाब से यहाँ पर अपनी प्राइस सेट कर दी, किसी में आप टॉप ट्रेड के हिसाब से कर रहे हैं। टॉप ट्रेड मतलब जो भी एनएफटी की करंटली हाइयर रेट यहाँ पर किसी ने सेट करी है मार्केट प्लेस में, तो सबसे हाइयर रेट पर वो यहाँ पर ऑटोमेटिकली उसकी प्राइस यहाँ पर आ जाएगी। अभी इसकी कुछ नहीं है तो कुछ नहीं आएगी, तो वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर आ जाएगी, ठीक है। लैडर का मतलब है दोस्तों, अगर आपको मल्टीपल एनएफटी लिस्ट करनी है डिफरेंट डिफरेंट प्राइस पर, तो आप लैडर का सिलेक्ट कर सकते हो और उस हिसाब से यहाँ पर लिस्ट कर सकते हो, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर हम बात करते हैं यहाँ पर थर्ड अपने, अ, फिफ्थ ऑप्शन के बारे में। यहाँ पर लिखा गया है don't try to game the system, यानी कि कॉन्स्टेंटली रीलिस्टिंग एनएफटीज। ऐसा नहीं करना है कि आपने कोई एनएफटी आपके पास है उसी को आप बार बार बाय सेल बाय सेल कर रहे हो, अपने एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में बार बार रीलिस्ट कर रहे हो, तो ये चीज़ मत करना, जो कि स्पैमिंग के अंदर आ जाएगा और ये लोग एनालाइज कर लेंगे कि आपका एक स्पैम अकाउंट है और आपकी वहाँ पर हो सकता है लॉयल्टी आपकी गिर जाए या आप एलिजिबल एयर ड्रॉप के लिए ना हो। अनरियलिस्टिक प्राइस, यानी कि कोई भी ऐसी एनएफटी आप लिस्ट मत करना जो मार्केट प्राइस से बहुत ज़्यादा रेट पर हो या बहुत कम रेट पर हो, बिल्कुल ठीक है, तो वो अनरियलिस्टिक प्राइस के अंदर काउंट हो जाएगी। साइबर अटैक का मतलब है दोस्तों यहाँ पर बॉट अटैकिंग एक तरीके की, तो वो चीज़ बॉट के थ्रू लिस्टिंग बाय सेलिंग नहीं करनी है, वो चीज़ यहाँ पर ये लोग काउंट कर लेंगे। लिस्टिंग डेड कलेक्शन, ऐसे कलेक्शन जैसे कि ये वाला जो कलेक्शन है ये डेड कलेक्शन है मेरे पास। अब मान लीजिए ये शो तो कर रहा है लेकिन यहाँ पर इसकी कोई मार्केट प्लेस में एक्टिविटी नहीं है, कोई ट्रेडिंग नहीं चल रही, तो एक तरीके का डेड कलेक्शन है, तो ऐसे कलेक्शन यहाँ पर काम नहीं करेंगे। We will conduct expensive analysis, uh, to weed out traders with unnatural listing activity. तो ये लोग बहुत अच्छे से एनालाइज करेंगे, जब ये एयर ड्रॉप देंगे तो उससे पहले यहाँ पर ये सारा डेटा को एनालाइज करेंगे, तो ये चीज़ आप लोगों को ध्यान में रखनी है। तो ये ईजिली नहीं देंगे। और ब्लर टोकन का टोकन मैट्रिक अभी तक नहीं आया है, uh, उम्मीद है कि ब्लर टोकन की वैल्यू काफ़ी अच्छी आएगी एंड सप्लाई काफ़ी लिमिटेड हो सकती है। सप्लाई लिमिटेड नहीं हुई, सप्लाई ज़्यादा हुई तो टोकन की क्वांटिटी ये लोग ज़्यादा दे सकते हैं और अच्छा मतलब अच्छा एयर ड्रॉप मिल सकता है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या बोला है इन्होंने, if you just list naturally on Blur you will be fine, यानी कि सिंपली आपको ज़्यादा हेडेक नहीं लेने का है। एक जेन्युइन यूजर जिस तरीके से एक मार्केट प्लेस पर ट्रेड करता है उसी तरीके से आपने ट्रेड करनी है। Don't forget that you can also list on another market place through Blur, यानी कि आप जब ब्लर यूज़ करते हो और आप कोई भी एनएफटी को लिस्ट करने जाते हो तो ब्लर के थ्रू ही आप different third party market place पर लिस्ट कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर मार्केट प्लेस कौन सा है, ये तो है ब्लर का, ठीक है, ये यहाँ पर दूसरा मार्केट प्लेस है एंड ये है दोस्तों ओपन सी। अगर आप यहाँ पर टिक ऑन कर दोगे तो आप ओपन सी पर भी लिस्ट कर सकते हो डायरेक्टली ब्लर के थ्रू, ठीक है।
एंड यहाँ पर लास्ट में लोगों ने बोला है try placing at least three sweeps on Blur before airdrop round two as well. जब इनका एयर ड्रॉप राउंड टू क्लेमिंग आएगी उससे पहले यहाँ पर इन्होंने बोला है थ्री स्वीप्स आप यहाँ पर प्लेस करो अपने ऑर्डर थ्री स्वीप्स के। थ्री स्वीप से मतलब है दोस्तों यहाँ पर एक स्वीप के अंदर आप समझ सकते हैं तीन चार एन एफ टीज़ मान लीजिए, यानी कि नौ दस बार ये लोग ट्रेड करने के लिए बोल रहे हैं, ठीक है। दस बारह बार आप लोग यहाँ पर ट्रेड कर लो, एन एफ टी बाय कर लो, सेल कर लो, सेलिंग पे लगा दो, बार बार ऐसे लिस्टिंग पे लगाओ, ठीक है। नौ दस बार लिस्टिंग पे लगाओ डिफरेंट डिफरेंट एन एफ टीज़, और अम, अपने दूसरे वॉलेट से भी कर सकते हो, लेकिन बार बार उस चीज़ को नहीं करना है, स्पैमिंग नहीं करनी है। यानी कि आप मान लीजिए आप अपने दूसरे वॉलेट से ट्रेड करना चाह रहे हो तो आपने ऐसा नहीं करना कि अपने दूसरे वॉलेट से आप बार बार एक ही दिन में चार पाँच बार आपने ट्रेड कर दी, नहीं, रुक रुक के करना है, आराम से करना है। दो तीन दिन में एक बार कर दी, तीन चार दिन में एक बार कर दी, या फिर आपने मार्केट प्लेस में सेल करने लगा दी, किसी और ने बाय कर ली, या आपने किसी और से बाय कर ली, तो इसी तरीके से आपने यहाँ पर ट्रेड करनी है, जिसके अंदर आपको थोड़ा सा दिमाग से करना पड़ेगा दोस्तों काम। एंड यहाँ पर आपने वो कलेक्शन लेने पड़ेंगे जिसको आप अफोर्ड कर सको, ठीक है। आपने ऐसा नहीं है कि आपने एक इथेरियम की एनएफटी परचेस करनी है। आ, हम नहीं कह सकते दोस्तों एयर ड्रॉप कितना ज़्यादा बड़ा होगा, कितना प्रॉफिट देगा, इसलिए आपने ज़्यादा पैसा नहीं इसमें यूज़ करना है। आप ऐसे देखिए जिसको आप अफोर्ड कर सकते हो, जिसको अफोर्ड करते समय आपको ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। जैसे कि ये वाली एनएफटी है, इसकी फ्लोर प्राइस 0.12 है, ये एनएफटी बाय कर ली, फिर सेलिंग पे लगा दी, ठीक है। एंड यहाँ पर कोई और एनएफटी हम लोग देख सकते हैं जिसकी और कम फ्लोर प्राइस हो, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर वाली, ये वाली एनएफटी हमने देख ली, इसका देख सकते हैं one day volume forty one Ethereum का है, इसको बाय कर लिया एंड सेलिंग पर लगा दिया। तो ऐसी एनएफटीज देखो जिनको आप अफोर्ड कर सको और जिनको आप बार बार बाय करके लिस्ट कर सको, तो आप यहाँ पर एक एलिजिबल यूज़र बन जाओगे, ठीक है। और इसमें कोई जल्दबाजी नहीं है, आराम से आप लोग कर सकते हो। एक महीने के अंदर आप ये सारे काम कर लोगे तो आप एलिजिबल हो जाओगे, क्योंकि air air drop round two claim होने में शायद अभी टाइम है, हो सकता है ये लोग दिसंबर के लास्ट या जनवरी में एयर ड्रॉप राउंड टू का क्लेम यहाँ पर दें, ठीक है। दिसंबर में ज़्यादा उम्मीद लगती है मुझे। अब दोस्तों यहाँ पर बताया गया है इंसेंटिवाइज रॉयल्टीज़। इंसेंटिवाइज रॉयल्टीज़ का मतलब दोस्तों वही है जो मैंने आपको बताया, आप जितना यहाँ पर ज़्यादा बाय सेल ट्रेडिंग करोगे उतनी ज़्यादा रॉयल्टीज आपको मिलेगी। यानी कि जब आप यहाँ पर एनएफटी लिस्ट करते हो, सपोज कि कोई एनएफटी लिस्ट, ये दोनों दोस्तों मैंने लिस्ट की हुई है ऑलरेडी, ठीक है। आप देख सकते हैं लिस्टिंग प्राइस यहाँ पर लगाई हुई है, तो मैं अभी इनको रीलिस्ट नहीं कर सकता। अब दोस्तों यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि यहाँ पर लॉयल्टी कैसे अर्न करेंगे, क्योंकि इस पूरे एनएफटी मार्केट प्लेस में अगर हम लोगों को एयर ड्रॉप अर्न करना है तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों यहाँ पर लॉयल्टी। लॉयल्टी एंड रॉयल्टी में अंतर है। जब आप एनएफटी लिस्ट करते हो दोस्तों यहाँ पर, तो लिस्ट करते वक्त आपसे रॉयल्टी फीस के बारे में पूछा जाता है कि यानी किसी क्रिएटर को जिसकी, जिसकी एनएफटी है उस क्रिएटर के पास अगर आप यहाँ पर कुछ as a tip, as a royalty fees कुछ आप देना चाहते हो तो परसेंट वाइज आप यहाँ पर दे सकते हैं। सपोज कि मैं एनएफटी तो लिस्ट कर रहा हूँ यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री इथेरियम में, ठीक है, जिसकी फोर्टी डॉलर वैल्यू होती है, लेकिन मैं यहाँ पर वन परसेंट की उसको रॉयल्टी देना चाहता हूँ, तो ज़ीरो पॉइंट इसमें से वन परसेंट यानी कि ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री में से वन परसेंट चला जाएगा क्रिएटर को जिसकी एन एफ टी है, ठीक है, एज अ रॉयल्टी फीस, ठीक है। अगर नहीं देना चाहते हो तो आप इसको ज़ीरो भी दे सकते हो, लेकिन हमें लॉयल्टी कैसे मिलेगी दोस्तों, ये समझने वाली बात है। जब हम लॉयल्टी पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर पता चलता है कि हमारे पास कोई भी लॉयल्टी नहीं है जिसके लिए हम लोग यहाँ पर एलिजिबल हों। अब दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर समझिए कि जो एयर ड्रॉप राउंड वन था उसके लिए यहाँ पर जो लोग एलिजिबल हैं, कौन कौन से लोग एलिजिबल थे, जिन्होंने यहाँ पर वन इथेरियम का वॉल्यूम बनाया था लास्ट सिक्स मंथ में स्नैपशॉट होने से पहले, ठीक है। तो वो लोग यहाँ पर एलिजिबल हैं एयर ड्रॉप राउंड वन के लिए, उन लोगों को यहाँ पर पैकेजेस मिले हैं और जिनकी ज़्यादा लॉयल्टी है उस हिसाब से उनको टोकन मिलेंगे फ्यूचर में, जनवरी में। अब दोस्तों यहाँ पर एयर ड्रॉप राउंड टू के लिए भी ऐसा ही है, हम लोग लॉयल्टी कैसे अर्न कर सकते हैं, जितने भी टॉप के 500 कलेक्शन है ट्वेंटी फोर आवर्स वॉल्यूम बेस्ड, ठीक है, वो लोग यहाँ पर लॉयल्टी स्कोर में इंक्लूडेड हैं। यानी कि इसका मतलब ये है, अगर हम कलेक्शंस पर जाते हैं एंड यहाँ पर जितनी भी एन एफ टीज़ हैं, अगर हम इनको बाय करके सेल करते हैं, लिस्ट करते हैं, तो लिस्ट करने के बाद दोस्तों जब हमें लॉयल्टी मिलेगी तो हमें हमें इन टॉप फाइव कलेक्शन 500 कलेक्शन में से मिलेगी। यानी कि यहीं के टॉप 500 कलेक्शन आपको देखना पड़ेगा कि आपके पास कोई एक ऐसी एन एफ टी पहले से है जो इन टॉप 500 कलेक्शंस में आती है, अगर नहीं है तो आपको बाय करनी पड़ेगी एंड उसको सेल करना पड़ेगा एंड उसको ट्रेड करना पड़ेगा। इसके लिए दोस्तों यहाँ पर लगेगी fees, listing fees, buying fees में तीन चार पाँच डॉलर आपकी ट्रांजेक्शन फीस जा सकती है एंड लिस्टिंग फीस में भी एक डॉलर के अंदर के आसपास की फ़ीस जा सकती है एंड ऐसे आपको दस पंद्रह बार एन एफ टीज़ यहाँ पर बाय सेल करनी पड़ेंगी। डिफरेंट डिफरेंट करो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो वो चीज़ आप देखिए, थोड़ा सा एक्सपेंसिव दोस्तों ये पड़ेगा, इसके अंदर खर्चा आ जाएगा एंड तब जाके आपकी यहाँ पर लॉयल्टी परसेंटेज यहाँ पर गेन होंगे एंड इन लॉयल्टी परसेंटेज पर ही आपको जो पैकेजेस मिलेंगे जब आप ओपन करोगे तो लॉयल्टी परसेंटेज के हिसाब से ही यहाँ पर आपको एयर ड्रॉप मिलेगा ब्लर टोकन का। सो होपफुली गाइस आपको ये समझ में आ चुका है कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, क्योंकि ये इथेरियम मेन नेट पर है और एक्सपेंसिव है बार बार लिस्टिंग करने के लिए, आपको यहाँ पर जेन्युइन यूज़र बनने के लिए दस बारह पंद्रह बार यहाँ पर ट्रेड करना पड़ेगा। डिफरेंट एन एफ टीज़ या सेम एन एफ टी भी कर रहे हो तो दो तीन बार कर लो एंड टॉप 500 कलेक्शन में से आपने करनी है तभी आपको लॉयल्टी स्कोर यहाँ पर मिलेगा। So hopefully guys you understand it and आपको करना है या नहीं करना ये आप देखिए कि आप इसको आ, किस तरीके से कर सकते हैं, किस तरीके से नहीं कर सकते हैं। अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हो तभी आप लोग उसको करिएगा, नहीं इंटरेस्टेड हो तो स्किप करिएगा, ज़्यादा लोड लेने की ज़रूरत नहीं है। और भी मार्केट में बहुत सारे एयर ड्रॉप आएंगे, उस पर हम लोग काम कर रहे हैं और ध्यान देंगे। लेकिन हाँ दोस्तों, ये बात मैं आपको बता देता हूँ, ब्लर का जो एयर ड्रॉप है ये शायद अच्छा प्रॉफिट दे सकता है। हम लोग इससे एक्सपेक्ट शायद कर सकते हैं एक डेढ़ हज़ार डॉलर तक का और उससे ज़्यादा का भी। तो ये मेरी अजम्पशन है, ये मेरी स्पेकुलेशन है, शायद ऐसा पॉसिबल है क्योंकि प्रोजेक्ट स्ट्रॉन्ग है। अगर इसके टोकन सप्लाई काफ़ी कम रहती है इनिशियली, हाइप इसकी ज़्यादा है, इथेरियम मार्केट प्लेस है, तो येस अगर ये जनवरी फरवरी में इनका टोकन रिलीज़ होता है और तब तक मार्केट की सिचुएशन थोड़ी सही हो जाती है तो येस ये अच्छा प्रॉफिट वहाँ पर देगा। तो अभी के लिए दोस्तों इतना ही है, जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों bye bye, take care and see you soon.